Hello doctor. Hello डॉक्टर, मेरे दांत में कीड़े लग गए हैं, बहुत दर्द होता है, कभी-कभी तो बहुत तेज़ दर्द होता है और कभी बिल्कुल भी दर्द नहीं होता है। लेकिन मैंने ऐसे एक बार देखा कि ब्लैक हो रखा है और मुझे लगता है कि कीड़े लग गए हैं दांत में। तो आप इसके लिए कोई इलाज बताइए, कोई ट्रीटमेंट बताइए, इसको निकाल दीजिए, कीड़ा जो है दांत के अंदर उसको निकाल के फेंक दीजिए और मेरा, ताकि मेरा दर्द मिट सके और ये दांत भी ठीक रहे और दूसरे दांतों में कीड़ा न फैले।
आपका जो ये सवाल है कि दांतों में कीड़े का ट्रीटमेंट या दांतों का कीड़ा निकालना है, तो ये एक बहुत ही अच्छा टॉपिक है। बहुत सारे लोग इसके बारे में जानना चाहते हैं। तो मैं आपके साथ साथ अपने ये जो यूट्यूब वाले व्यूअर्स हैं उनको भी बताना चाहूँगी कि जैसे कि इन्होंने सवाल किया है कि उनके दांत में कीड़े लग गए हैं और वो उसको निकलवाना चाहती हैं, उनका ट्रीटमेंट करवाना चाहती हैं। तो आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं होंगे जिनके दांत में केविटी, छेद हो गया या कीड़े लग गए हैं, तो इसके लिए क्या ट्रीटमेंट किया जाए, कैसे इन कीड़ों को निकाला जाए, तो आज हम लोग इसी के बारे में जानेंगे इस वीडियो के थ्रू। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको मेरे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। अब शुरू करते हैं आज का टॉपिक। इनका सबसे पहले इनके सवाल की बात करेंगे। इन्होंने जो सवाल पूछा है कि इनके दांत में कीड़े लग गए हैं, तो मैं सबसे पहले आपको एक बात बताना चाहूँगी कि दांत में कीड़े का मतलब ऐसा नहीं है कि चलता हुआ कोई कीड़ा है, यानी कि चलता हुआ कोई भी कीड़ा नहीं होता है। कीड़े का मतलब हो गया दांत में केविटी होगी, सड़न हो गया है, हमने खाना खाया, खाना वहाँ फंसा रह गया, जिसकी वजह से बैक्टीरियल डेवलपमेंट, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया और वहाँ पे छेद हो गया। जो दांत की ऊपरी लेयर होती है इनेमल, उसमें छेद होने की वजह से उसमें ब्लैक ब्लैक दिख रहा है, कालापन हो गया है, जिसको ही आम भाषा में बहुत सारे लोग कीड़े बोलते हैं। जनरली ये जो कीड़ा वर्ड है ये बच्चों से रिलेटेड है, यानी कि बच्चों को डराने के लिए कि आपके दांतों में अगर आप चॉकलेट्स खाओगे, मीठा ज़्यादा खाओगे तो आपके दांतों में केविटी हो जाएगी, कीड़ा। पहले के लोग केविटी या केरीज इन सब चीज़ों को नहीं जानते थे, तो वो मोस्टली क्या बोलते थे, आपके दांतों में कीड़े लग जाएंगे, आप चॉकलेट्स मत खाओ। तो वो उनको डराने के लिए ये वर्ड यूज़ किया है। इसका मतलब ऐसा कभी भी नहीं है कि चलता हुआ दांत में कीड़ा है। बहुत सारे लोग दावा करते हैं।
लेकिन मैं, मेरी एक फ्रेंड है उसने तो मेरे को एक बात बोली थी कि एक बाबा जी है कीड़े निकालने वाला, वो दांत का कीड़ा जब भी कीड़ा पड़ जाता है या दांत में दर्द होता है तो वो निकाल देते हैं, पानी से भी निकालते हैं, कानों से भी निकालते हैं।
जी,
उसने मुझे भी बोला है कि तेरे क्यों परेशान हो रही है, मेरे साथ चल, मैं कीड़े निकालने वाले से कीड़ा निकलवा दूंगी। लेकिन मेरे हस्बैंड ने बोला नहीं, आप डॉक्टर को ही दिखाइए। तो फिर मैं यहाँ आ गई क्योंकि मुझे लगा डेंटिस्ट के पास जाना ज़्यादा सही रहेगा।
तो उसने देखा है, वो बोले मैंने वाकई कीड़ा देखा है।
जी, जैसे आपने बोला बताया है कि आपके किसी जानकार है उन्होंने बोला है, वैसे ही मेरे पास बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स भी आते हैं जो जिनको जब मैं ये बोलती हूँ कि कीड़ा जैसी कोई चीज़ नहीं होती है तो वो बोलते हैं नहीं मैडम हमने देखा है, खुद हम गए थे किसी के पास दांत से कीड़ा निकलवाने के लिए और उन्होंने हमें चलता हुआ साथ साथ कीड़ा दिखा है।
हम्म
कुछ लोग बोलते हैं हमें कान से निकला हुआ कीड़ा दिखा है, कुछ लोगों ने बोला पानी में चलता हुआ कीड़ा दिखा है। यानी बहुत सारे मेरे पास भी पेशेंट्स ऐसे आते हैं जो इस बात पे आ, मतलब ज़्यादा बोलते हैं कि नहीं है, ऐसा होता है दांत में, आप बोल रहे हो कि नहीं होता लेकिन ऐसा होता है, हमने खुद देखा है। तो मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी, ये जो इस टाइप के जो लोग होते हैं कीड़े निकालने वाले, ये कोई सर्टिफाइड डेंटिस्ट वगैरह तो होते नहीं, डॉक्टर नहीं है, उनको कोई डिग्री नहीं मिली हुई है, वो अपना काम करने के लिए अपना अपने कोई भी ऐसा मतलब एक काम खोल रखा है उन्होंने, धंधा खोल रखा है कि ऐसा करेंगे दांत में कीड़ा जैसा दिखा के। और वो क्या करते हैं, कुछ मेडिसिन्स होती हैं जिससे आपके दांत का दर्द है वो इंस्टेंटली कुछ टाइम के लिए ठीक हो जाता है। वो उंगली में, फिंगर में, किसी चीज़ में डाल के आपके दांत में डालेंगे तो उससे एक बार के लिए दर्द ठीक हो जाता है। साथ ही दांत की जो गंदगी होती है, पानी जो फ्लश करते हैं वो निकालते हैं, उसके साथ कुछ गंदगी निकलती है, वो आपके दिमाग में ऐसा डाल देते हैं कि ये चलता हुआ कीड़ा है। तो बहुत सारे लोग, आपने देखा होगा कि जब हम किसी चीज़ के बारे में सोचते हैं और वो हमें यकीन दिला देते हैं कि ये कीड़ा ही है, तो हम वही सोचने लग जाते हैं, तो वही चीज़ दिखाते हैं। एक्चुअल में कीड़ा जैसा कोई नहीं होता है। मैं आपको इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि बहुत सारी रिसर्च ऐसी हुई है, मैं रेगुलरली बहुत सारे ट्रीटमेंट करती हूँ, रूट कैनाल करते हैं हम लोग, दांत निकालते हैं, सब पे देखा है, कभी हमने चलता हुआ कीड़ा नहीं देखा है। और बहुत सालों से ये करते आ रहे हैं। मेरे को कम से कम बारह साल अपनी खुद की प्रैक्टिस में हो गया, मैंने कभी भी दांत में इतने गंदे गंदे दांत देखे हैं, इतने ज़्यादा सड़े हुए टीथ देखे हैं, उनमें भी कभी मैंने चलता हुआ कीड़ा नहीं देखा है। और साथ ही रिसर्च हुई है उसके अंदर, और रिसर्च में भी ये बात साबित हो गई है कि दांत में चलने वाला कीड़ा कुछ भी नहीं होता। हाँ, बैक्टीरियल इन्फेक्शन होते हैं, छोटे-छोटे बैक्टीरिया जो होते हैं वो हम अपनी आंखों से नहीं देख पाते हैं, जब उसका इन्फेक्शन हो जाता है तो हम माइक्रोस्कोप से उन बैक्टीरिया को देख सकते हैं, लेकिन वो नॉर्मली बहुत सारी चीज़ों में होते हैं। वो हमारे मुंह में भी बैक्टीरिया है, जब माइक्रोस्कोप से देखेंगे तो वो बैक्टीरिया हमें दिखाई देते ही है। तो वो उस टाइप के कीड़े होते हैं, न कि दांत वाले कीड़े, चलने वाले बड़े-बड़े जो कीड़े बहुत सारे लोग दावा करते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ऐसे लोगों से आप दूर रहिए, उन लोगों के पास मत जाइए, क्योंकि वो टेम्परेरी आपके दांत को दर्द को थोड़ी देर के लिए ठीक कर देंगे, उसके बाद आपके दांतों की प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ सकती है।
तो अब जानते हैं कि ये चलो कीड़ा तो नहीं है, अब ये मान लेते हैं कि आपके दांत में है वो जिसको हम लोग कैविटी बोलते हैं, और आप लोगों को अब से ये नहीं बोलना है कीड़ा लग गया, अब से यही बोलना है कि दांतों में कैविटी हो गई है, दांत में दर्द हो रहा है, ख़राब हो गया है, कैरीज बोल सकते हो आप इसको, लेकिन कीड़ा वर्ड मत बोलिएगा प्लीज़। तो दांत में मान लो आपकी कैविटी हो गई है, तो अब इसका क्या ट्रीटमेंट है?
ठीक है मैम, आप मेरे दांत की जो कैविटी या ये जो जो भी है डिकेड पोर्शन कैरी जो भी है, आप इसका ट्रीटमेंट कर दीजिए।
जी। हाँ, आपका ट्रीटमेंट ज़रूर करेंगे, चेक करना पड़ेगा कि किस सिचुएशन में है, कैविटी है वो कितनी डीप है, लेकिन उससे पहले इसका क्या ट्रीटमेंट होता है जनरली उसके बारे में बात करते हैं। अगर कैविटी है आपके दांत में, अगर आपके दांत में दर्द नहीं है, हल्की कैविटी है, खाना फंसता है कभी-कभी, तो उस सिचुएशन में आपको एक डेंटिस्ट के पास जाना है और डेंटिस्ट उसको एकदम अच्छे से अपनी जो एरोटर मशीन होता है उससे कैविटी जितना भी पोर्शन होता है उसको निकाल देता है और उसके बाद उसमें फिलिंग कर दी जाती है। फिलिंग अलग-अलग टाइप टाइप्स की होती है, जैसी फिलिंग होती है जिसको हम चांदी बोलते हैं, आप चाहो तो अमलगम फिलिंग करवा सकते हो या फिर कॉम्पोजिट फिलिंग भी करवा सकते हो जिसको लाइट क्योर फिलिंग बोलते हैं। वो आप पे डिपेंड करता है या फिर डॉक्टर जो आपको चेक करेगा वो आपको बताएगा कि इसमें कौन सी फिलिंग सही रहेगी, वो उन पे डिपेंड करता है। तो अगर आपके दांत में दर्द नहीं है, सिर्फ कैविटी है, काला पोर्शन है सिर्फ छोटा सा, तो ऐसी सिचुएशन में आप फिलिंग करवा लीजिए, आपका दर्द है वो ठीक हो जाएगा और आपकी जो जितना भी डिकेट पोर्शन है वो डॉक्टर निकाल के फिर फिलिंग करता है, जिससे कैविटी भी ठीक हो जाए, जो कैरीज पोर्शन है जिसको हम कीड़ा बोलते हैं वो भी सही हो जाता है। दूसरा क्या होता है, अगर आपकी कैविटी बहुत डीप हो गई है और आपके नॉर्मली बहुत तेज़ दर्द रहता है, तो ऐसी सिचुएशन में पहले एक एक्सरे लिया जाता है। एक्सरे में चेक किया जाता है कि आपके ये जो कैविटी है वो कितनी डीप है। अगर वो ऑन, सिर्फ पल्प तक पहुंची नहीं है, सिर्फ कभी-कभी खाना फंसने की वजह से तेज़ दर्द हो जाता है या किसी और रीज़न की वजह से दर्द हो रहा है, तो ऐसी सिचुएशन में भी क्या होता है, एक बेस लगा के उसमें फिलिंग कर दी जाती है, उसमें भी फिलिंग से दांत को बचा लिया जाता है। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा आपके दांत में दर्द है और कैविटी बहुत डीप हो गई है, तो इस कंडीशन में इसका ट्रीटमेंट क्या होता है, रूट कैनाल ट्रीटमेंट, यानी कि आपके दांतों की नसों तक, पल्प तक इन्फेक्शन हो गए हैं तो नसों का इलाज किया जाता है जिसको हम रूट कैनाल ट्रीटमेंट कहते हैं। उसके द्वारा आपके दांत को बचा लिया जाता है, दांत निकलवाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये इसका ट्रीटमेंट होता है। तो आपके ट्रीटमेंट में पहले मुझे ये चेक करना पड़ेगा कि आपकी कैविटी कितनी डीप है।
जी।
जो फिलिंग करनी है या कोई भी ट्रीटमेंट जो आपको सही लग रहा है वो कर दीजिए, और साथ ही मुझे कोई एक सिंगल टिप्स बता दीजिए, कोई भी एक टिप बता जिससे मेरे दांत की कैविटी आगे ना बढ़े, प्रॉब्लम ज़्यादा ना हो।
आपका मैं अच्छे से प्रॉपर ट्रीटमेंट कर दूंगी। लेकिन जैसे आपने पूछा कि बचाव क्या क्या तरीका होता है, तो बचाव के लिए क्या कि आपके दांत में कैविटी लगे नहीं या छोटी सी कैविटी हो वो ठीक हो जाए, तो बचाव में ये है कि आपको रेगुलर ब्रशिंग करनी है। जो ब्रशिंग टेक्निक से अच्छे से प्रॉपर ब्रश कीजिए, रात को सोने से पहले ब्रश ज़रूर कीजिएगा, हर छः महीने में डेंटल विजिट ज़रूर कीजिएगा। अब इनका जो ट्रीटमेंट है वो मैं चेक करूंगी कि इनको रूट कैनाल ट्रीटमेंट की ज़रूरत है या नहीं है, इनकी कैविटी कितनी डीप है, ज़रूरत पड़ेगी तो एक्सरे लेके चेक करेंगे कि कैविटी मतलब पल्प तक पहुंची है या नहीं पहुंची। नॉर्मल कैविटी तो फिलिंग होके इनका ठीक हो जाएगा, तो इनका ये ट्रीटमेंट है। लेकिन आपकी कैविटी कैसी है वो आपका डेंटिस्ट ही आपको बता सकता है, मैं नहीं बता पाऊँगी यहाँ बैठ के। तो आप डेंटिस्ट को ज़रूर दिखाइए। साथ ही आप कुछ ऐसी चीज़ें कीजिए कि आपकी कैविटी हो ही ना, और बच्चों को खासकर इस चीज़ से दूर रखिए, क्योंकि अगर बच्चों के प्राइमरी टीथ ख़राब हो जाएंगे तो परमानेंट टीथ पे भी असर पड़ता है और वो दर्द इतना बर्दाश्त भी नहीं कर पाते कि रूट कैनाल ट्रीटमेंट करवा पाए। तो आप अपने बच्चों के दांतों का खासकर ख्याल रखिएगा। अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.